आपदा प्रबंदन में सटीकता जरूरी है यहां मानवी भूल की कोई गुंजाईश नहीं है इसलिए आज यहां आपदा प्रबंदन साहिता एवं उनर्वास एवं संरक्षक सचेव नागपूर के प्रधान सचेव असीम गुपता ने अपील की की अधिक से अधिक आधिक आधुनिक तकनीक का प्रयोग करें जिला दिकारी कारियाले स्तित्य चतरपती सभाग्रह में प्रमुक सचेव द्वारा आज इस जिला आपदा प्रबंदन प्राधिकरन के उचिस तरिये बैटक की गई इससे बार उन्होंने जिले में मौनसून की तैयारियों की समिक्षा की उन्होंने आपदा प्रबंदन में उपकरेंड मशीनरी अंतराजी समन्वे मौसम पूरवा नुमान और आधूनिक तकनीक को शामिल करने के मुद्दो पर वरिष्ट रदिकारियों का मार्ग देशन किया सटीक्ता आपदा प्रबंदन का एक प्रमुक्त अत्व है कोई भी मानवी भूल भारी पड़ सकती है इसलिए आपदा प्रबंदन में सटीक्ता की आविशक्ता होती है उसके लिए तकनीक कर स्तमाल करें नाकपुर जिले से भेहने वाली नदियों और उनके अंतराजी समन्दों को ध्यान में रखती हुए इस समन्वे को और मजबूत करने की आवशक्ता है ताकि यह सुनिश्यत हो सके कि 2020 की बाड़ में की गलतियों की पुनरवत्ती ना हो और इससे प्राप्त अनुभव और सा उनक्या 63 हो गई है उन्होंने राजसरकार को इस समन्द में जल से जल्द प्रस्ता भेजने का निर्देश दिया उन्होंने का कि अती समीदंशील शेत्रों में नागरिकों के मोबाइल पर SMS भेजने के लिए एक प्रणाली विक्सित की गई है आपदा प्रबंदन के लिए आवशक उपकरण मंगवाते समे दिर्गकारलीन योजना बनानी चाहिए और अनुवन को पहले से ही रखना चाहिए कोई सामागरी नहीं थी इसलिए इसने मदद नहीं की इस तरह चलाओ मत मौसम की पूर्वा अनुमान की उपेक्षा मत करो केंद्री जल आयोक से लगता ज जी समन्वे को बढ़ाकर जानकारी पहले सी उपलब्ध होगी बैटक में कलेक्टर आर विमला के साथ सेयुक्त पुलिसायुक्त अश्विती दोर्जे नाकपु नगर आयोक्त रादाकिशनन भी नाकपु सुधा प्रणे के अध्यक्ष मनोज सूरेवंशी जिला परिशत के मुख्य कारीकारी अधिकारी योगीश कुंभीचकर सीना के मीजर निखिल नामवियार राश्वी आप्दा प्रबंदन बल विपिन भिहारी सिंग सिचाय अधिक्षा कभियंता अंकुर देशाई इंजिनियर स्टी सहरे अमित परांजपे नगर निगम के अपर आयोक्त रा झाल